हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। दोस्तों आज हमारी उत्तराखंड बी एस नेगी प्रैक्टिस सेट का 59 पार्ट है। चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, नंदा राजजात का पहला पड़ाव कौन सा है? नोटी से ईड़ा बधाणो। नंदा राजजात में महिलाओं का जाना कहाँ तक स्वीकृत है? पातर नचोनिया तक। नंदा देवी राजजात निम्न में से किस क्षेत्र की सांस्कृतिक एकता का प्रतीक है? ए व बी दोनों, गढ़वाल व कुमाऊं क्षेत्र की। बीसवीं सदी की पहली नंदा राजजात यात्रा कब हुई थी? 1905 में। स्वतंत्रता के बाद पहली बार कब नंदा राजजात यात्रा हुई थी? उन्नीस सौ इक्यावन में। विश्व की अनोखी पद यात्रा नंदा राजजात कितने वर्षों बाद आयोजित की जाती है? बारह वर्षों के बाद। किस यात्रा को हिमालय का महाकुंभ कहा जाता है? नंदा राजजात यात्रा को। वारुणी यात्रा का संबंध उत्तरकाशी जनपद से है और खतलिंग यात्रा का संबंध टिहरी जनपद से है। नंदा राजजात यात्रा की समय अवधि कितनी है? 19 से 20 दिन। नंदा देवी राजजात यात्रा किस गढ़ के राजकुंवरों द्वारा संपन्न कराई जाती है? चांदपुर गढ़ के कांसवा गांव के राजकुंवरों द्वारा। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, इनमें से कोई नहीं। किस गांव में नंदा देवी का भारवाहक लाटू देवता शामिल होता है? नोटी गांव में। नंदा देवी राजजात यात्रा का अंतिम पड़ाव निम्न में से कौन सा है? होमकुंड। कांसवा गांव चमोली के समीप नोटी के नंदा देवी मंदिर से होमकुंड तक की दूरी निम्न में से कितने किलोमीटर है? 280 किलोमीटर। नंदा देवी के किस पड़ाव के बाद कोई बस्ती नहीं है? बाण पड़ाव के। निम्न में किस यात्रा में माँ पार्वती की विदाई बेटी के रूप में की जाती है? नंदा राजजात यात्रा में। पातर नचोनिया नामक स्थान का संबंध किस यात्रा से है? नंदा राजजात यात्रा से। निम्न में से किसका संबंध नंदा देवी राजजात यात्रा से है? उपर्युक्त सभी। चौसिंगिया मेडू या खाड़ू, छतोली रिंगाल से निर्मित जीवरांगली दर्रा। किस पर्वत को गण पर्वत व रजतगिरी कहा जाता है? कैलाश पर्वत को। जून सितंबर माह के बीच कैलाश मानसरोवर यात्रा किसके सहयोग से होती है? उपर्युक्त सभी। आईटीबीपी भारतीय विदेश मंत्रालय, कुमाऊं मंडल विकास निगम। कौन सी यात्रा अल्मोड़ा से कौसानी डीडी हाट होते हुए धारचूला पहुंचती है? कैलाश मानसरोवर यात्रा। पिथौरागढ़ के लिपुलेख दर्रा से होकर जाने वाली यात्रा है कैलाश मानसरोवर यात्रा।
कैलाश मानसरोवर यात्रा की समय अवधि कितनी है? लगभग चालीस दिन। कैलाश पर्वत के चारों ओर की परिक्रमा दूरी कितनी है? इक्यावन किलोमीटर। निम्न में से कैलाश शिखर की बनावट किसकी तरह है? शिवलिंग की तरह। पिथौरागढ़ की सौर घाटी में धान रोपाई के समय कौन सा उत्सव मनाया जाता है? हिल जात्रा उत्सव। निम्न में से किस उत्सव में स्वांग नृत्य किया जाता है? हिल जात्रा उत्सव में। नेपाल की देन हिल जात्रा उत्सव का मुख्य पात्र है लखिया भूत। अस्कोट आराकोट यात्रा किस संस्था द्वारा आयोजित की जाती है? पहाड़ संस्था के द्वारा। उत्तराखंड का पांचवा धाम यात्रा किसे कहा जाता है? खतलिंग रुद्रा देवी को। वारुणी पंचकोशी यात्रा किस जनपद में हर वर्ष आयोजित की जाती है? उत्तरकाशी जनपद में। तो दोस्तों, यदि हमारी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।